अभी आप लोग को बताते हैं कि ये जो सामने अभी आप लोग देख रहे हैं चोटा चोटा पोल जो देखी जिसमें लिखा हुआ भी है ECR सारे फोरें लगा होता है इधर ले लगा हुआ है और यहां से इसलिए ले लगा रहता है ताकि कोई भी ट्रेन जो की आघी होगी मतलब यह स्टेशन के और यह फ Bayaud इसमें पर आने वाली है तो जो यह पोल लगा हुआ इसमें जो डिस्प्लेई लगा हुआ इसमें पहले ही बता दिया जाता हु sneeze कि य identify कौन सी बोगी मतलब किस जगा पर गृषने वाली है इसमे पहले ही डिस्प्ले होने लगता है मगर दिखिए अभी यहाँ पर लिखा हुआ है DTO तो DTO मतलब होता है Daltangence और ECR मतलब होता है East Central Rail तो उसी प्रकार जो ही बोगी मान लिजे यहाँ पर रुकने वाली हो तो S1 लिखा जाएगा S2 रुकने वाली तो S2 लिखा जाएगा मान लिजे AC बोगी अगर यहाँ पर रुकने वाली हो तो B1, B2 ऐसे ही डिस्पले करेगा इसमें ताकि जो यातिरी लोग है जिनको सुभिदा हो मान लिजे ट्रेन पाँची मिनट रुकने वाली है और देखा जाते हैं तो इसे पाँच मिनट काफी कम समय होता है और यातिरी लोग को चवड़ने में काफी मुश्किल होगा तो ऐसे पहले ही मतलब यहाँ पर इंडिकेट कर दिया जाता है कि कौन से जगा पर कौन सी बोगी रुकने वाली है तो यातिरी लोग को काफी जाता सुमिधा होता है और यह देखिए बगल में लगा हुआ है एक लोकल ट्रेन जो कि लगभग लग रहा है कि मतलब आदे घंटे से यहाँ पर रुका हुआ है डाल टेन रेल वेस्टेशन पर और सामने देखिएगा तो अधर एक इंजन भी सिंगल इंजन है ने सिंगल ने एक वहाँ पर डबल इंजन है और उसके जश्ट सामने भी एक मालगाड़ी रुका हुआ है वो जो सामने भी आप लोक मालगाड़ी देख रहे हैं उसमें खानी पीना का समान आता है जैसे गेहूम चावल आटा बेगारा और वो जो प्रेट फार्म नमबर चार है उसके लोड होता है तो अभी तुसको खाली किया जा रहा है देख रहे हैं उसमें उसमें जितना भी समान लाया गया है यहां पे खाली होता है और ट्रक के द्वारा जहां जहां जाना हो उसको ले जाये जाता है तो आई होप हमारा वीडियो आप लोको देखने में अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लायक कीजिए और ऐसे ही भरपूर प्यार देते रही है और देखते रहे है भाय का चनल इंसाड़ दे वर्ल्ड